जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग ttml company के बारे में बात करेंगे। पिछले कई दिनों से जो इस कंपनी के share price में लगातार लोअर सर्किट देखने को मिल रहा था वो आज ब्रेक हो गया और अब इसमें अपर सर्किट लग चुका है। यह हम सभी शेयर होल्डर के लिए खुशखबरी है, इसे जश्न की तरह एंजॉय किया जाना चाहिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आखिर वो कौन से ऐसे कारण थे जिसके चलते इस कंपनी का share price इतना नीचे गया और इतना लो, लंबा लोअर सर्किट इसमें चला। साथ में यह भी बताऊंगा कि अब जो इसमें अपर सर्किट लगा है तो इसका share price अधिकतम ऊपर कहां तक जा सकता है और यह भी कि जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी के शेयर हैं उन्हें अभी होल्ड करना चाहिए या बेच कर निकल जाना चाहिए। वीडियो आपके लिए बहुत काम का होने वाला है, पूरा देखिएगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, ttml जो कंपनी है महाराष्ट्र बेस्ड कंपनी है, tata की एक सब्सिडरी कंपनी है और यह इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करने का काम करती है। इसका मार्केट कैप है उनतीस हज़ार एक सौ सड़सठ करोड़ रुपए। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी अब कोई पेनी स्टॉक नहीं है, बड़ी कंपनी हो चुकी है। Share price एक सौ अड़तालीस रुपये और आज के दिन देखेंगे तो करीब करीब पाँच परसेंट अपर सर्किट लगा है। इस यह हाई लगा चुका है दो सौ बानवे रुपये का और यहीं पर जब यह गया था इसका share price दो सौ बानवे रुपया पर, तो इसमें लोअर सर्किट लगा। एक माह तक करीब करीब लोअर, लोअर सर्किट चला, जिसमें इस शेयर का प्राइस पचास परसेंट तक टूट चुका था और टूटने के बाद एक सौ बयालीस रुपया पर इसका share price आ गया था। तब जाकर इसमें अपर सर्किट लगा है और अब इसमें बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। अब हम लोग बात करते हैं आखिर वो कौन से ऐसे कारण थे जिसके चलते इसमें इतना लंबा लोअर सर्किट चला। और समझिए, दो तीन प्रमुख कारण है। एक तो है जो कंपनी के ऊपर agr ड्यूज था। ये agr ड्यूज क्या होता है आप पहले इसको समझ लीजिए। एडजस्टेड ग्रोथ रेवेन्यू, ये हर एक कंपनी को, हर एक टेलीकॉम कंपनी को सरकार को लौटाना होता है। तो इस कंपनी के पास agr ड्यूज था आठ सौ पचास करोड़ रुपए का। अब सरकार ने इस कंपनी से कहा कि आप इस agr ड्यूज को कैश में लौटाएंगे या इक्विटी अर्थात शेयर्स के रूप में लौटाएंगे। तो इस कंपनी के डायरेक्टर्स ने कहा कि हम जो आठ सौ पचास करोड़ रुपए का ड्यूज है इसको कैश के रूप में नहीं लौटाएंगे, इक्विटी अर्थात शेयर्स के रूप में लौटाएंगे। यह पहला गलती था इस कंपनी के डायरेक्टर्स का। दूसरा क्या गलती किया इन लोगों ने कि जो शेयर्स का प्राइस रखा उसका प्राइस रखा इकतालीस रुपये पचास पैसा, जबकि इस कंपनी का मार्केट में share price था दो सौ बानवे रुपया और इन लोगों ने सरकार को लौटाने के लिए जो शेयर बेच रहे थे उसका प्राइस रखा इकतालीस रुपया पचास पैसा। इससे बाजार में हलचल मच गई कि आखिर क्या हो गया इस कंपनी को, इस कंपनी के डायरेक्टर्स को, जो इतने कम प्राइस पर इसके शेयर को बेच रहे हैं या सरकार को इस agr ड्यूज लौटा रहे हैं। तो ये दो तीन प्रमुख मेन कारण थे इसके share price को नीचे जाने का। जबकि आप देखेंगे तो एयरटेल ने इस एयरटेल को जो agr ड्यूज लौटाना था उसने कैश के रूप में पेमेंट किया, लेकिन जब इस कंपनी का share price पचास परसेंट तक टूट गया तब इस कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जागे और इन लोगों ने एक मीटिंग बुलाई। यह मीटिंग हुआ कल यानी कि एक फरवरी दो हज़ार बाईस को, और इस मीटिंग में कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने तय किया कि नहीं, हम लोग को जो agr ड्यूज आठ सौ पचास करोड़ रुपये लौटाना है वो इक्विटी अर्थात शेयर्स के रूप में नहीं लौटाएंगे, और इक्विटी के रूप में यह करीब करीब साढ़े नौ परसेंट हिस्सेदारी बन रहा था जो सरकार को लौटाना था। तो इसके डायरेक्टर्स ने तय किया कि नहीं, ये साढ़े नौ परसेंट की जो हिस्सेदारी है वो शेयर्स के रूप में नहीं लौटाएंगे हम लोग, फिर अब इसको कैश सरकार को देंगे। अब जाकर यह अच्छा डिसीजन हुआ है कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का। अगर यही फैसला ये लोग कुछ समय पहले ले, ले लिए रहते हैं तो आज इस कंपनी का share price पाँच सौ के पार होता। खैर, देर आए दुरुस्त आए। अब हम लोग समझते हैं कि बिहाइंड the upper circuit अर्थात अपर सर्किट लगने के पीछे और क्या क्या कारण है। हालांकि अपर सर्किट लगा है तो अच्छी बात है, लेकिन क्या सिर्फ यही एक न्यूज की वजह से अपर सर्किट लगा है? ऐसा नहीं है, दो तीन और भी बातें हैं जिसके चलते अपर सर्किट लगा है। समझिए, एक माह से लगता है इस कंपनी में लोअर सर्किट चल रहा था। जनरली किसी भी कंपनी के शेयर में इतना लंबा लोअर सर्किट नहीं चलता है। दूसरा, लोअर सर्किट में इसका share price 50 परसेंट तक टूट चुका था। 50 परसेंट तक जब शेयर का प्राइस टूट चुका था तो स्वाभाविक है कि इसका इसमें अपर सर्किट लगेगा। सबसे तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो है कि आर एस I level तीस के नीचे चला गया था। जब भी किसी कंपनी का आर एस I तीस के नीचे चला जाए तो ऐसा माना जाता है कि अब वो शेयर छलांग लगाने के लिए तैयार है। तो इसमें अपर सर्किट लगा, उसके लिए ये बातें भी मैटर करती हैं। अब जो इसमें अपर सर्किट सर्किट लगा है तो अब इसका share price एक ही अपर सर्किट में कहाँ तक जा सकता है, तो इसका जो शॉर्ट टर्म टारगेट है दो सौ रुपये के आसपास है, क्योंकि एक ही अपर सर्किट में यह अपने हाई को ब्रेक कर दे इसकी संभावना कम है। एक बार फिर इसमें लोअर सर्किट लगेगा। अब मैं बताता हूँ कि अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर हैं तो इसको होल्ड करना चाहिए या बेच कर निकल जाना चाहिए। समझिए, अगर आप इस कंपनी के एजीआर को देखकर इस कंपनी के शेयर को बाय किए हैं तो आप सिर्फ प्रॉफिट बुक कीजिए और निकल जाइए। लेकिन अगर आप इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को देखकर इस कंपनी का शेयर बाय किए हैं और बिजनेस मॉडल को देखकर इस कंपनी का शेयर होल्ड करते हैं, तब मैं कहूँगा हाँ बेशक दो तीन साल तक इस कंपनी के शेयर को होल्ड कीजिए। आने वाले समय में कंपनी बहुत बड़ा मल्टी बैगर स्टॉक बनते हुए दिखाई देगा, क्योंकि ये जो कंपनी है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करने का काम करती है। आने वाले समय में इसका डिमांड बढ़ने वाला है। फाइव जी आ रहा है, फिर सिक्स जी आएगा, सेवन जी आएगा, ये कंपनी कभी बंद होने जा रही है नहीं। तो मुझे इस कंपनी का बिजनेस मॉडल पसंद आता है और मैं इस कंपनी के शेयर को बाई करूंगा लंबे समय तक। और मैं तो ये कहता हूं कि जो लोग इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को देखकर इस कंपनी का शेयर बाई किए हैं, अगर वो दो सौ नब्बे रुपये के आसपास भी बाई किए होंगे ना, तब भी उस कंपनी के शेयर को होल्ड ही करेंगे, क्योंकि कंपनी का फ्यूचर ब्राइट है और इसका डिमांड बढ़ने वाला है। बाकी आप क्या करने वाले हैं टोटली आप पर डिपेंड करता है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर मन में कोई सवाल है तो ज़रूर पूछिए। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।